नमस्कार, आप सभी का MS Classes में स्वागत है। बाणभट्ट की आत्मकथा में बाणभट्ट प्रेमादर्श का मूल सूत्रधार है। बाणभट्ट और निपुणिका, बाणभट्ट और भट्टिनी, अघोर भैरव और महामाया तथा वीरती वज्र एवं सुचारिता का प्रेम निरूपण इसमें किया गया है। उपन्यास के अध्येता के अनुसार जिस व्यक्ति को लेकर उपन्यासिक कथा का इतना विशाल ढांचा खड़ा किया गया है, वह एक संस्कृत युगीन विश्व विश्रुत महान गद्यकार था। एक महाकवि के जीवन पर लिखे गए उपन्यास को महाकाव्योचित भाव गरिमा देने में द्विवेदी जी की शैली ही समर्थ थी। द्विवेदी जी के इस उपन्यास बाणभट्ट की आत्मकथा में द्विवेदी जी ने उपन्यासिक दृष्टि से आत्मकथा शैली का बहुतायत से प्रयोग किया है, तथापि वर्णन की दृष्टि से उसमें अनेक शैलियाँ भी व्यवहृत हुई हैं। उपन्यास में प्राय नौ प्रकार की शैलियाँ व्यवहृत हुई हैं, जो इस प्रकार हम जान सकते हैं। पहली आत्मकथा शैली, दूसरी नाटकीय शैली, वर्णनात्मक शैली, पत्रात्मक शैली, संकर शैली, परिहासात्मक शैली, रसात्मक और भावात्मक शैली, चित्रात्मक शैली और संस्कृत गर्भित शैली। इस उपन्यास में अनेक प्रसंग ऐसे आए हैं जहां धर्म, राज्य, नीति, प्रेम तथा व्यक्ति को लेकर गंभीर चिंतन पक्ष प्रबल रूप से उभरा है। अतः ऐसे अवसरों पर जो भी भाषा प्रयुक्त हुई है, संवाद प्रयुक्त हुए हैं, वह भी तदनुरूप ही गंभीर एवं चिंतन परक ही परिलक्षित होते हैं। बाणभट्ट, भट्टिनी, सुगतभद्र, महामाया एवं कृष्णवर्धन के संवादों में विशेष रूप से इस प्रकार की ही भाषा संवाद दिखाई देते हैं। निपुणिका इस उपन्यास की सर्वाधिक जीवंत व गतिशील नारी पात्र है। निपुणिका साधना पथ की वह साधिका है जो साधना के चरम अवस्था तक पहुँचते ही दूसरे लोक में प्रयाण कर जाती है। निपुणिका उस समय की उन संतानों में से एक थी जो किसी समय अस्पृश्य समझी जाती थी, परंतु जिनके पूर्वज पूर्व पुरुषों को सौभाग्यवश गुप्त सम्राटों की नौकरी मिलने से उनकी सामाजिक मर्यादा कुछ ऊपर उठ गई थी।
वे अपने को स्वयं को पवित्र और वैश्य वंश में गिनने लगे थे और ब्राह्मण क्षत्रियों में प्रचलित प्रथाओं का अनुकरण भी करने लगे थे। उनमें विधवा विवाह का चलन भी बंद हो गया। निपुणिका का विवाह किसी कांदविक वैश्य से हुआ था, जो भड़भूंजे से ऊपर उठकर सेठ बना था। विवाह के पश्चात एक वर्ष बीतने भी नहीं पाया था कि निपुणिका विधवा हो गई और विधवा होने के पश्चात न जाने किस दुख से वह घर से भाग निकली। उज्जैनी में जब वह बाणभट्ट से पहली बार मिली, तब उस समय उसकी अवस्था मुश्किल से सोलह वर्ष की ही रही होगी। बाणभट्ट उस समय एक नाटक मंडली का सूत्रधार था। उसने मंडली में भर्ती होने की इच्छा प्रकट की। यद्यपि वह अधिक सुंदर नहीं थी, लेकिन उसकी सबसे बड़ी चारुता संपत्ति उसकी आँखें और उंगलियाँ थी। नटी के प्रामांजलि और पताका मुद्राओं को सफल बनाने में पतली और छरहरी उंगलियों का अद्भुत प्रभाव पड़ता है। इसलिए बाणभट्ट ने उसे अपनी मंडली में शामिल कर लिया और धीरे धीरे रंगभूमि पर उतारने लगा। एक दिन उज्जैनी के परम भट्टारक की उपस्थिति में बाणभट्ट ने एक नाटक खेला। उस समय तक निपुणिका मन ही मन उसे अपने हृदय मंदिर का देवता समझने लगी थी। नाटक में उसका कौशल देखकर बाणभट्ट भी विस्मय विमुग्ध हो गया था और बधाई देने के लिए प्रेक्षागृह में जाती हुई निपुणिका को आवाज़ दी। उस समय वह सोच रही थी कि आज उसकी जीत हुई है और उसे विश्वास हो गया कि अब मैं बाणभट्ट को पा जाऊँगी। देह यष्टि का सौंदर्य प्रदर्शन करती हुई वह ठिठुर कर निपुणिका वहीं रुक गई। बाणभट्ट भीतर ही भीतर सब कुछ भाप गया एवं अपने को संभाल कर रखने में समर्थ बाणभट्ट इस तथ्य को हँसी में टालकर रंगमंच की ओर चला गया। अब पुरुष की उपेक्षा नारी जीवन का सबसे बड़ा उपहास होता है, सबसे बड़ी पराजय होती है। निपुणिका उसी रात वहाँ से भाग खड़ी हुई और उज्जैनी में स्थित शार्वलिक के अड्डे पर जा पहुँची। इसी बीच एक ज्योतिषी ने उसे बताया कि जिसे वह चाहती है वह बड़ा यशस्वी कवि होगा, परंतु कोई भी रचना पूरी नहीं कर पाएगा और यदि उसने किसी जीवित व्यक्ति पर काव्य रचा तो उसे वह एक हज़ार दिन से अधिक जीवित नहीं रहेगा।
इसी बीच बाणभट्ट भी नाटक मंडली को भंग करने व प्रतिज्ञा की कि जब तक वह निपुणिका को नहीं खोजेगा तब तक वह कोई नाटक न खेलेगा और न ही लिखेगा। निपुणिका को ढूंढते हुए वह शार्वलिक के अड्डे पर जा पहुँचा। निपुणिका उसकी प्रतिज्ञा को कायम रखने के लिए उससे मिलती है, क्योंकि उसी में बाणभट्ट का हित था। छह वर्ष की अवधि के पश्चात बाणभट्ट की निपुणिका से भेंट होती है और निपुणिका उसी के सम्मुख प्राणांत भी कर देती है। निपुणिका का जीवन अनेक विषम घटना चक्रों से चलता हुआ बोझिल हो गया था। अनेक परिस्थितियों को झेलने के कारण अब वह साहसी हो गई थी। स्त्री होते हुए भी उसमें जो जीवट व दर्शनीय ही नहीं वरन एक श्लाघ्य है। पंद्रह सोलह साल की अवस्था में पारिवारिक परिस्थितिवश जब वह घर छोड़ गई थी, एक छोटे से राजकुल जैसे विलासियों के अंतःपुर से जहाँ सुरक्षा का कड़ा प्रबंध था, बाणभट्ट को स्त्री वेश में ले जाकर वह भट्टिनी का उद्धार कर पाने में भी सफल हो जाती है। वह एक साहसपूर्ण कार्य था। अपने सतीत्व की रक्षा करते हुए वैलासिक समाज के बीच में वह अपनी रोजी रोटी कमाने जैसा साहसपूर्ण कार्य भी करती है। इससे भी परे उसका साहस केवल अपने ही निमित्त नहीं था, वरन अन्य के लिए भी सहर्ष समर्पित है। भट्टिनी का उद्धार करने में सफल हो जाती है। चंडी मंडली में पाठ पाखंडी पुजारी को मूर्ख बनाकर अपने सतीत्व को दांव पर लगाकर भट्टिनी के रहने की व्यवस्था भी करती है। वह वज्र तीर्थ के शमशान से अघोर घाट तथा चंड मंडना के हाथों बाणभट्ट को बलि होने से बचाती है। भट्टिनी की रक्षा के लिए बेझिझक गंगा में कूद भी पड़ती है और बाणभट्ट को भट्टिनी की रक्षा के लिए कहती है। बाणभट्ट दोनों को गंगा में डूबते हुए देखकर समझ नहीं पाता कि वह किसे बचाए। इस पर निपुणिका उसे भट्टिनी की रक्षा करने की बात कहती हुई अपने जीवन के लिए स्वयं संघर्ष करती है। इस प्रकार नारी के सच्चे रूप में वह स्वयं नियति की मारी दूसरों का दुख दर्द पहचानती है और उसका निदान करने की चेष्टा भी करती है। अपने प्रति नियति के क्रूर व्यवहार से त्रस्त वह वीर नारी किसी अन्य को दुखी नहीं देख सकती। भट्टिनी का उद्धार नारी मुक्ति का उदाहरण है। भट्टिनी की प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए वह बाणभट्ट को भी उत्तम सलाह देती है, जिससे भट्टिनी की प्रतिष्ठा भी बनी रही और सामंत लोरिक देव भी नाराज नहीं हो।
भट्टिनी के स्थानेश्वर में बीते दुर्दिनों को निपुणिका भूल नहीं पाई थी। एक स्थान पर वह स्वयं कहती है, धिक्कार है, तुम कैसे भट्टनी का अपमान करने पर राजी हो गए। कान्यकुब्ज का लंपट शरण्य राजा क्या भट्टिनी के सेवक को अपना सभासद बनाने की स्पर्धा रखता है? किस बुद्धि से तुम्हें मोखरियों की रानी का निमंत्रण होने को उत्साहित किया? धिक्कार है भट्ट, तुम अत्यंत सहज बात भी नहीं समझ सके। क्या इस पत्र को चीथड़े पर फेंक देने में लायक शक्ति भी तुम में नहीं थी? इस प्रकार वह समाधान के तौर पर स्पष्ट करती है कि भट्टिनी स्थानेश्वर जाएगी तो वह एक स्वतंत्र देश की रानी के रूप में जाएगी। वह राजधानी में उसी प्रकार रहेगी जिस प्रकार एक स्वतंत्र देश की रानी अपने राज्य में रहती है। नारी की मुक्ति की आकांक्षा रखने वाली निपुणिका को किसी वीरांगना से कम नहीं आंका जा सकता, जिसने समाज में नारी के प्रति बुरा भाव रखने वाले लोगों का मुकाबला करते हुए न केवल स्वयं के सतीत्व की रक्षा की, वरन भट्टिनी की रक्षा करके नारी मर्यादा को भी कायम रखा।